तो देखो भाई वेजिटेरियन में फुल ऑफ़ प्रोटीन और इतना चटपटा सा टेस्टी सा अगर कोई स्नैक मिल जाए ना शाम के टाइम आहा, मज़े ही आ जाते हैं। तो मैंने घर पे बनाई है, आप देख सकते हो कितनी सॉफ्ट और कितनी यमी मसालेदार सोया चाप, वो भी बिना अवन के, बिना तंदूर के और घर के बेसिक इंग्रेडिएंट से। तो आओ चलो स्टार्ट करते हैं रेसिपी, लेकिन उससे पहले अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से कर लो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक। सो हेलो मेरे बावर्चियों, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? तो आओ चलो बनाते हैं जूसी टेस्टी चटपटे से पकवान घर पे, यानी कि बहुत टेस्टी सोया चाप। तो आओ सबसे पहले हमें लेनी है सोया चाप। आप देखो इस तरीके के फ्रोज़न इजीली मिल जाती है सोया चाप, वो भी ले सकते हो, ऑनलाइन भी मंगा सकते हो, अदरवाइज़ वो जो लाल चाप आती है वो भी आप ले सकते हो। मैंने यहाँ पे फ्रोज़न चाप ली है, एट्टी रुपीज़ का पैकेट है जिसमें लगभग बारह से तेरह चाप आती है। अब हमें दो बड़े कप के करीब पानी को बॉईल करने के लिए रख देना है। पानी में से हल्के बबल्स आने लग जाएँ तो आधा चम्मच नमक डाल देना है और नमक डालने के बाद कुछ इस तरीके से हमारी ये जो सोया चाप थी वो डाल देनी है। याद रखिए फ्रीज़र से निकालते ही आपको डायरेक्ट गर्म पानी में डाल देनी है। अब करना ये है कि इसे एक उबाल आने तक पका लेना है, ज़्यादा इसे बॉईल नहीं करना है क्योंकि इसकी कुकिंग की प्रोसेस आगे भी होगी। हमें बस इसे टेंडर सॉफ्ट रखना है कि सारी ऊपर की जो बर्फ़ है वो पिघल जाए। फिर हम इस चाप को साइड में निकाल लेंगे। अब हमारी चाप अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, इसे साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए और एक कढ़ाई लेंगे, उसके अंदर दो बड़े चम्मच के करीब ऑयल डाल देंगे। यहाँ पे आप सरसों का तेल ले सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर देता है, बस उसको अच्छे से ना धुएंदार गरम करना। तो मैंने यहाँ पे वैसे तो नॉर्मल वेजिटेबल ऑयल लिया है क्योंकि मुझे सरसों से एलर्जी है, आप सरसों का तेल ले सकते हो। अब उसके बाद इसमें मैंने डाल दिया दो बड़े चम्मच के करीब बेसन और इसे अच्छी तरीके से ना भून लेना है। एकदम लो फ्लेम पर इसे भूनना है। तो देखो इसे भूनते भूनते हमें लगभग इसे ब्राउन सा कर देना है। इसमें से एक भीगी भीगी सी खुशबू आने लग जाएगी, तब तक इसे अच्छे से हमें भूनना है और साथ साथ इसे अच्छे से नीचे तक हिलाना भी है ताकि जो इसमें ना वो एकदम जलने वाला बिल्कुल स्मेल ना आए। तो इसे इस तरीके से हमने हिलाते रहना है और ये हमारा बेसन जो है वो 80 परसेंट अच्छे तरीके से भुन चुका है। गैस को कर देंगे बहुत लो फ्लेम पर। यहीं पर हमें ध्यान देना है, लोगों का ध्यान अक्सर यहीं से हिल जाता है, वो साथ साथ में हिलाते नहीं हैं तो बेसन जो है ना वो एकदम नीचे लग जाता है, जो बहुत गंदा फ्लेवर देता है। तो बेसन भुन चुका है। अब इसमें जाएगी एक चम्मच के करीब नॉर्मल लाल मिर्च। देखो यहाँ पे आप कलर भी डाल सकते हो, कश्मीरी मिर्च भी डाल सकते हो। मेरे पास घर में सिर्फ नॉर्मल लाल मिर्च थी, मैंने वही डाली है। बेसन में अच्छे से मिक्स करेंगे और आप देखोगे इसे एक मिनट भुनने के बाद हमारा ये जो मैरिनेशन का जो कलर होना चाहिए ना वो एकदम अच्छे से आ गया है। अब गैस को बंद करेंगे और इसे रख देंगे साइड में।
दूसरी तरफ़ मैंने यहाँ सिलबट्टा लिया है, इसका लिंक आपको चाहिए तो आपको मिल जाएगा, नीचे कमेंट कर दीजिए। बोट शेप्ड सिलबट्टा है, इसमें मैंने चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और एक इंच के करीब अदरक को अच्छे से कूट लिया है, क्योंकि कूटे हुए लहसुन अदरक का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इस रेसिपी में। आप चाहें तो यहाँ पे लहसुन और अदरक का पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे ताज़ा ताज़ा लहसुन और अदरक कूट के रख दिया है। अब देखिए ये बोर्ड शेप में मैंने कितने अच्छे और कितने आसानी से बिना गिराए इधर उधर और अच्छे से कूट लिया दो मिनट में। अब बाकी की चीज़ों की प्रिपरेशन करते हैं। तो सबसे पहले जो सोया चाप हमने बॉईल की थी उसमें से ऐसे स्टिक निकाल लेंगे। बॉईल करने से एक तो उसकी सारी बर्फ़ पिघल गई, दूसरा वो थोड़ी टेंडर सॉफ्ट हो गई है तो स्टिक इजीली निकल जाती है। ऐसे ही हमने सारी सोया चाप की जो स्टिक है वो निकाल लेनी है। और स्टिक निकालने के बाद एक छोटे से पैन में मैंने यहाँ पर ऑयल ले लिया है। आप एयर फ्राई भी यूज़ कर सकते हैं इस प्रोसेस के लिए, ज़रूरी नहीं है आप इसे फ्राई ही करें। मैंने इसको अच्छे तरीके से थोड़ा डीप फ्राई किया है। दोनों साइड से इसे पका लेंगे। अगर आप एयर फ्राई यूज़ कर रहे हैं तो 180 डिग्री पे इसको आपको लगभग 10 से 15 मिनट तक पकाना है, जब तक कि ऊपर से गोल्डन क्रिस्पी ना हो जाए। तो यहाँ पे अच्छे तरीके से इसे गोल्डन क्रिस्पी कर लेंगे और ऐसे ही सारी चाप को हमने फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे सारी चाप फ्राई होके रेडी है। अब चाकू की मदद से देखिए मैं आपको बताती हूँ कितना क्रिस्पी है ये। इसके बड़े बड़े हमने चंक्स काट लेने हैं। तो ये हमारी सोया चाप जो है वो रेडी है। अब आते हैं मैरिनेशन के ऊपर। तो यहाँ पे हमने बेसन रोस्ट करके उसमें लाल मिर्च डाल के रखा था। इसी में मैं डाल दूँगी तीन बड़े चम्मच के करीब दही। तो यहाँ पे दही डालने के बाद थोड़े से और मसाले इसमें डालेंगे। सबसे पहले जो लहसुन अदरक कूटा था वो भी डाल देंगे। बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ ही में अब इसमें जो है हमारे बाकी के मसाले, जैसे कि मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब फिर से लाल मिर्ची और साथ ही साथ इसमें एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी, एक चम्मच के करीब इसमें जाएगा सूखे धनिए का पाउडर और साथ ही साथ इसमें एक चम्मच के करीब जाएगा नमक और फिर इसमें चला जाएगा थोड़ा सा कसूरी मेथी। ये सब चीज़ें इसमें डालने के बाद इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स और हमारा मैरिनेशन रेडी हो गया है। मिक्स करते टाइम ध्यान रखिए, हल्के हाथ से बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पे हमारा मैरिनेशन रेडी है। अब हमें जो हमने सोया के पीसेस किए थे, वो इसके अंदर डाल देने हैं और मैरिनेशन की कंसिस्टेंसी कुछ इसी तरीके से आपको रखनी है, गाढ़ा सा, क्योंकि तभी वो सोया चाप और साथ ही साथ प्याज के ऊपर अच्छे से लिपटेगा। अब प्याज की भी मैंने यहाँ कलियाँ निकाल ली, आपके पास शिमला मिर्च हो, आप वो भी ले सकते हो। और सब कुछ मिक्स करके पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख दिया है। अब इसके बाद हमने करना ये है कि इसको पकाना स्टार्ट करना है। तभी मैंने कढ़ाई में ही मैरिनेशन किया था। अब जैसे जैसे आप इसे पकाएँगे तो आप देख सकते हैं ये एक ऑयल रिलीज़ करेगा। और अगर आपको तंदूरी स्मोकी फ्लेवर चाहिए तो ऐसे आप किसी स्टिक में या मेरी तरह चाकू में जो है दोनों साइड से सोया को अच्छे तरीके से गैस पे थोड़ा सा बर्निंग फ्लेवर दे सकते हैं। इसी तरीके से सारी सोया और प्याज को बर्निंग फ्लेवर देने के बाद ऊपर से हम डालेंगे खूब सारा हरा धनिया और नींबू निचोड़ेंगे और चाट मसाला डालेंगे। और ये हमारी कायदे की मस्त यमी सोया मसाला चाप बनके रेडी है। अब घर में तंदूर नहीं है, लेकिन मौसम के मज़े लेने हैं तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करो। और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो आपको तो पता ही है क्या करना है। मेरे चैनल को कर लो सब्सक्राइब सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, शेयर करो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और नीचे कमेंट करके ज़रूर बताओ कि मानसून में क्या क्या खाया जा रहा है।